नमस्कार साथियों, ये चल रही है हमारी javascript की सीरीज और इसमें आज हम सीखेंगे नंबर मेथड को। नंबर्स के कई सारे मेथड होते हैं, जैसे number, is finite, is integer, to fix etcetera. तो इन सभी मेथड्स को हम कवर करेंगे इस वीडियो में, तो इसमें अंत तक बने रहिएगा। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मनोज कुमार और आप देख रहे हैं computer Gyan Guruji channel. तो चलिए सीख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा HTML खुला हुआ है, फटाफट हम JAVA में चलते हैं। देखो मैंने JAVA को लिंक किया हुआ है यहाँ पे और JAVA लिखेंगे हम यहाँ पे, ठीक है। सबसे पहले हम लेते हैं नंबर मेथड को, ठीक है। नंबर मेथड क्या काम करता है, ये किसी भी स्ट्रिंग को नंबर में कन्वर्ट कर देता है। जैसे कि हमने कोई नंबर लिख दिया और स्ट्रिंग में लिख दिया, मैं यहाँ पे एक वेरिएबल लेता हूँ वेर ए इक्वल टू और मैं नंबर डाल देता हूँ स्ट्रिंग में, राइट। और इसको हम प्रिंट कराएंगे डॉक्यूमेंट डॉट राइट और इधर मैं कर देता हूँ ए वेरिएबल, सेव करके रिफ्रेश करते हैं। यहाँ पे अभी कुछ भी नहीं आया क्योंकि यहाँ पे हमने कोलन लगा दिए, सेमी कोलन लगा के सेव करेंगे और रिफ्रेश करेंगे तो देखिए यहाँ पे हंड्रेड आ गया। लेकिन अभी आपको ये नहीं पता कि ये नंबर है या स्ट्रिंग है, नहीं पता ना। अभी मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं इधर करता हूँ प्लस टेन, सेव कर देंगे और यहाँ पे आके रिफ्रेश कर लेंगे। क्योंकि यानी इसने प्लस करने की बजाय क्या कर दिया, यहाँ पे इनको कंबाइन कर दिया है ना, क्योंकि यहाँ पे ये इंटीजर पड़ रहा है, इसको नंबर होता तो जोड़ देता। तो अब हम यहाँ पे एक वेरिएबल और लेते हैं, मैं करता हूँ वेर नम इक्वल टू और यहाँ पे एक फंक्शन लेंगे हम अब नंबर का, और इधर मैं डाल देता हूँ ए, ठीक है। ए वेरिएबल को यहाँ पे पास करा लेंगे और इसके अंदर मैं वेरिएबल में डाल देता हूँ अब नम को, सेव कर लेंगे, रिफ्रेश करेंगे तो देखिए हंड्रेड फिर से आ रहा है। अब चेक करें ये नंबर है या स्ट्रिंग है। हम यहाँ पे अब करते हैं प्लस टेन, सेव कर लेंगे, रिफ्रेश करेंगे वापस यहाँ पे, देखो अब एक सौ दस दिखा रहा है, राइट। तो इस तरह से हमको पता चल रहा है कि ये जो नंबर मेथड है ये स्ट्रिंग को नंबर में कन्वर्ट कर देता है। इसके बाद आता है पार्स इंट और पार्स फ्लोट। ये दोनों क्या काम करते हैं, जो पार्स इंट है वो डेसिमल को, जो फ्लोट वैल्यू है उसको इंटीजर में कन्वर्ट कर देता है। मान लीजिए यहाँ पे मैं ले लेता हूँ वैल्यू हंड्रेड ही ले लेते हैं, हंड्रेड डॉट करके मैं यहाँ पे करता हूँ थर्टी और नंबर की जगह हम ले लेते हैं पार्स इंट, सेव करके इसको मैं करता हूँ यहाँ पे रिफ्रेश। तो देखो ये क्या कर रहा है अभी, ये दस जोड़ दिए हमने, दस को हटाते हैं यहाँ से तब पता चल जाएगा एक्यूरेट। सेव कर लेंगे, वापस से रिफ्रेश करते हैं हम। अब देखो ये हंड्रेड ले रहा है क्योंकि यहाँ पे हमने देखो डेसिमल दिया है। डेसिमल के बाद जितने भी अंक इसको मिलेंगे, चाहे कुछ भी मिल रहा है, ये उसको नहीं रीड करेगा, उसको इंटीजर वैल्यू में कन्वर्ट कर देगा।
यहाँ पे अगर मैं कोई और भी वैल्यू डालता हूँ, मैं यहाँ पे 50 डालता हूँ, सेव कर लेंगे, रिफ्रेश करेंगे, देखिए कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा। या फिर यहाँ पे डेसिमल की बजाय स्पेस यूज़ करता हूँ और एक वैल्यू और मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, स्पेस डाल के सेव करेंगे तो इसको पहला जो, पहली जो वैल्यू मिलेगी, रिफ्रेश करेंगे देखो उसको उठाएगा। यहाँ पे अगर मैं टेन छोड़ देता हूँ, सेव करके रिफ्रेश करते हैं तो ये टेन को उठाएगा। और यदि मैं पहले इसके साथ ज़ीरो भी कर देता हूँ तो ये ज़ीरो को नहीं मानेगा, ज़ीरो की कोई वैल्यू नहीं होती ना, रिफ्रेश करेंगे तब भी ये टेन ही रखेगा। या फिर हमने लिखा यहाँ पे, मैं सारा कुछ हटाता हूँ, यहाँ पे मैं करूँगा फोर्टी ईयर्स ओल्ड, सेव कर दिया तो इसको फर्स्ट में नंबर मिल रहा है ना, तो फर्स्ट इसने उठा लिया। यदि फर्स्ट में टेक्स्ट है, यहाँ पे मैं करता हूँ कुछ भी मैंने टाइप कर दिया, सेव करके और रिफ्रेश कर लेंगे तो देखो अब ये दिखा रहा है एन एन, क्या कह रहा है, नोट ए नंबर, क्योंकि ये अब नंबर नहीं है स्टार्टिंग में। स्टार्टिंग में इसको जो नंबर मिलेगा उसको ये उठा लेगा। इसी प्रकार फ्लोट होता है, हम यहाँ पे इंट को हटाते हैं, फ्लोट टाइप करते हैं, सेव करके रिफ्रेश करेंगे तो ये भी देखो शुरू में नंबर को रीड नहीं कर रहा। यहाँ पे हम इसको हटाते हैं, सेव कर देंगे, रिफ्रेश करेंगे, अब इसने भी फोर्टी उठा लिया। लेकिन इसमें क्या फ़र्क है, यहाँ से मैं इसको हटाता हूँ और यहाँ पे मैं करता हूँ डेसिमल 45, सेव करेंगे, रिफ्रेश करेंगे तो ये डेसिमल को ले लेगा। जो भी हमारे पास नंबर होगा उस नंबर को ये डेसिमल यानी कि फ्लोट में कन्वर्ट कर देता है, राइट। ये फ़र्क होता है दोनों में। इसके बाद आता है हमारे इज़ इंटीजर और इज़ फाइनाइट. ये दोनों इज़ का मतलब है कि ये ट्रू है या फॉल्स है, ठीक है। इज़ फाइनाइट यदि फाइनाइट नंबर होगा तो ये ट्रू डिस्प्ले करेगा और इनफाइनाइट होगा तो फॉल्स डिस्प्ले करेगा। एक बार इसका भी एग्जांपल देख लेते हैं। मैं इसी को यहाँ पे छोड़ता हूँ और इधर मैं यूज़ करता हूँ, क्योंकि ये नंबर के लिए है तो यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा function number dot is finite. Save करते हैं और रिफ्रेश करते हैं तो देखो यहाँ पे फॉल्स दिखा रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इसको ये नंबर नहीं मिल रहा। यदि मैं यहाँ से ये कोट्स यहाँ पे हटा देता हूँ और अब सेव करके रिफ्रेश करता हूँ तो देखिए अब ट्रू दिखा रहा है, क्योंकि यहाँ पे अब इसको ये नंबर मिल रहा है। अब यहाँ जो भी हम नंबर डाल लेंगे, चाहे हम नेगेटिव में डालें, मैं यहाँ पे सीधा हंड्रेड डालता हूँ, सेव करके रिफ्रेश करेंगे, ट्रू रहेगा। या फिर मैं इसको माइनस में भी डालता हूँ, माइनस टेन, सेव कर लेंगे, रिफ्रेश करेंगे, तब भी ट्रू दिखाएगा। एक बुलियन वैल्यू डाल के देखते हैं हम। बुलियन वैल्यू के अंदर मैं डालता हूँ यहाँ पे ट्रू, ट्रू का मतलब बुलियन वन होता है। सेव करके रिफ्रेश करेंगे तो देखो इसको फॉल्स दिखाएगा, जबकि यहाँ पे ट्रू आना चाहिए। कैसे? यदि मैं यहाँ से इज़ फाइनाइट को यहाँ से हटा दूँ मैं और सेव करता हूँ, अब मैं रिफ्रेश करता हूँ तो देखो यहाँ पे एक दिखा रहा है ट्रू को, है ना, और फॉल्स को दिखाता है ये ज़ीरो, क्योंकि बूलियन वैल्यू है। सेव करके रिफ्रेश करेंगे तो इसको ज़ीरो दिखा रहा है। तो नंबर तो स्ट्रिंग को इंटीजर में कन्वर्ट कर रहा है, लेकिन जो इज़ फाइनाइट है वो उसको नंबर नहीं समझ रहा, वो फाइनाइट नंबर नहीं है, वो इनफाइनाइट नंबर है, है ना। नंबर तो सीधा हमारा यहाँ पे जो भी हम इंटीजर डालेंगे ये नंबर हो गया, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ number dot is finite, save करके रिफ्रेश करेंगे तो इसको ये अब ट्रू दिखाएगा। इसी प्रकार इंटीजर मैं यदि लिखता हूँ, मैं यहाँ पे करता हूँ इज़ इंटीजर, सेव करेंगे और रिफ्रेश करेंगे, यहाँ पे क्या हो गया, मिस्टेक कर दी, यहाँ पे देखो मिस्टेक कर दी, सेव कर लेंगे। अब रिफ्रेश करते हैं यहाँ पे, तो ये भी इसको ट्रू दिखाएगा क्योंकि यहाँ पे नंबर है। और यदि यहाँ भी मैं ट्रू टाइप करता हूँ, सेव करता हूँ, तो ये भी यहाँ पे इसको फॉल्स लेगा। जो इंटीजर वैल्यू इसको मिलेगी ओनली उसी को यहाँ पे डिस्प्ले करेगा। अगर मैं इधर करता हूँ हंड्रेड, सेव करके रिफ्रेश किया, ट्रू आ गया, या फिर मैं हंड्रेड को कोट्स में देता हूँ, सेव करेंगे, रिफ्रेश करेंगे तो ये फॉल्स लेगा क्योंकि यहाँ पे इंटीजर नहीं है। अब अब ये यहाँ पे स्ट्रिंग है और स्ट्रिंग को इंटीजर में कन्वर्ट कराना है तो हम ओनली नंबर यूज़ करेंगे। और ये इंटीजर है या स्ट्रिंग है इसको चेक करने के लिए हम नंबर के साथ इज़ इंटीजर यूज़ करेंगे तो ये ट्रू और फॉल्स में दिखाएगा। इसके बाद आता है टू फिक्स्ड और टू फ्रिक्शंस। टू फिक्स्ड क्या है, ये दोनों सेम से ही काम करेंगे लेकिन थोड़ा सा तरीका अलग है दोनों का। देखिए इनमें हम डेसिमल के बाद हमको कितनी वैल्यू चाहिए वो हम फिक्स कर सकते हैं। यहाँ पे मैं वैल्यू लेता हूँ hundred point seven six eight nine, मैंने ये वैल्यू डाली और इधर से मैं इसको हटाता हूँ और यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ, इधर हम वेरिएबल लेंगे ए डॉट टू फिक्स्ड, ठीक है, और यहाँ पे हमने कितने अंक चाहिए डेसिमल के बाद वो यहाँ पे वैल्यू डाल सकते हैं, वो नंबर दे देंगे। यदि हमको दो चाहिए, सेव कर लेंगे और रिफ्रेश करेंगे हम यहाँ पे, क्यों नहीं आया यहाँ पे, यहाँ पे देखिए यहाँ पे मैंने ये पहले ही स्ट्रिंग ले रखी है, इसको इंटीजर करेंगे, ठीक है। अब सेव करके रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पे देखो क्या आया, हमने टू पास किया था तो सेवेंटी सेवन आ गया। कैसे आ गया, क्योंकि जो तीसरी डिजिट है वो पाँच या उससे ज़्यादा है तो उससे पहले वाली डिजिट को ये एक स्टेप अप कर देगा, राउंड अप करके दिखाएगा उसको। यदि मैं यहाँ पे डालता हूँ तीन, सेव करके रिफ्रेश करते हैं तो यहाँ पे देखो नाइन था, इसलिए इसने इसको एक स्टेप अप कर दिया। यदि मैं यहाँ पे करता हूँ फोर, सेव कर लेंगे, रिफ्रेश करेंगे यहाँ पे वापस से हम, तो अब ये एक स्टेप अप नहीं करेगा, उसको राउंड अप नहीं करेगा। ठीक है, यहाँ पे तो हम देख रहे हैं जितनी वैल्यू डाल रहे हैं वो डेसिमल के बाद उतनी वैल्यू यहाँ पे डिस्प्ले कर रहा है। इसके विपरीत प्रिसिशन में हम यहाँ पे चेंज करते हैं टू। अब टू प्रिसीजन में क्या होता है, यहाँ पे तो हम क्या कर रहे थे, जैसे डिजिट डाल रहे थे तो तीन डिजिट डेसिमल के बाद की ले रहा था। अब ये जो हमने तीन डाला है ये यहाँ से स्टार्टिंग से लेगा, वन टू थ्री, थ्री तो यहीं पे ख़त्म हो गई है ना। देखो मैं यहाँ पे सेव कर लिया मैंने और रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे देखो थ्री यहीं पे ख़त्म हो गई, और जो यहाँ पे सात था, एक एक्स्ट्रा था ना, तो इसने एक राउंड इसको अप कर दिया। हमने डेसिमल के बाद यहाँ पे अंक चाहिए तो यहाँ जितने अंक हैं उसके अलावा हमने इसको भी जोड़ के डालना पड़ेगा। देखिए तीन तो ये हो गए और यहाँ पे हमने दो और चाहिए तो हम यहाँ पे टाइप करेंगे, फिर उसके लिए पाँच सेव करेंगे और फिर रिफ्रेश करेंगे इसको, तो अब ये डेसिमल के बाद दो अंक दिखाएगा। ये फ़र्क होता है सिर्फ लिखने का कि हमको डेसिमल के बाद कितने अंक चाहिए या नहीं चाहिए। तो नहीं चाहिए तो हम जितने अंक हमने शुरू में ले रखे हैं हम उतने ही डाल के छोड़ सकते हैं, तो ये डेसिमल यहाँ से हटा देगा। तो इस तरह से हम नंबर मेथड्स को JavaScript में यूज़ कर सकते हैं, राइट। I hope video आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। इसी प्रकार अच्छे अच्छे वीडियो देखते रहने के लिए हमारे साथ बने रहे। हमारा आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा इसके बारे में हमें कमेंट्स में बताएं। हमारे वीडियोज़ को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें, हमें लाइक करें और यदि नए हैं आप हमारे चैनल पे तो हम सब्सक्राइब जरूर कर लें।